तो जो वेस्टर्न टॉयलेट्स हैं उनको हटवा करके या घर में एक indian toilet ज़रूर बनवाएं। आपके सेहत के लिए, आपके जीवन के लिए बहुत ज़रूरी है। ए, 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 मस्ती में डोले। थक गए, पानी पी लो, आओ पानी पी लो, ये लो, घुमाओ घुमाओ तो बचा गामा पासा, अरे पम पम, अरे बम बम बोले, अरे बम चिक बोले, अरे डन चिक डोले। तो ये चल रही थी ऑनलाइन एक्टिविटी क्लास, हम दोनों लोग साथ में कर रहे थे। नहाते धोते हैं और आगे काम बढ़ाते हैं, क्योंकि दूसरी क्लास है साढ़े ग्यारह बजे से। पहली क्लास हो गई है एक्टिविटी की, दूसरी क्लास शुरू होगी इलेवन थर्टी। तो हो गया खाना। आज हम लोगों ने खाया दाल चावल पालक की सब्जी, क्योंकि अभी गैस नहीं थी हम लोगों के घर पे, अभी अभी गैस आई है, तो आज शाम से होपफुली रोटियां बनेंगी, तो हम लोग फिर आज रोटी खाएंगे। तो आपने देखा होगा कि हम लोग जनरली ज़मीन पर बैठ के खाना खाते हैं, दरी पर और ज़मीन पर बैठ कर के अपने दोनों पैर फोल्ड करके। तो सबसे अच्छा तरीका जो खाना खाने का है वो यही है कि आप ज़मीन पर बैठ कर के अपने दोनों पैरों को मोड़ करके और तब बैठ कर के खाना खाएं। ये जो पोस्चर है ये हमारा एंशिएंट पोस्चर है जिस पर हम बैठ कर के खाना खाते आए हैं हमेशा से। कुछ सालों से जो हमारी लाइफस्टाइल है वो चेंज हो चुकी है। आज हमारे मैक्सिमम ऐसे लोग हैं जो बुज़ुर्ग हैं, उनकी तो हम बात नहीं करते, पर जो जवान हैं, जो यंग हैं, उनके साथ भी आज ये प्रॉब्लम हो चुकी है कि वो अपने दोनों पैर फोल्ड करके नहीं बैठ सकते हैं। इस तरीके से दोनों पैर फोल्ड करके इस तरीके से नहीं बैठ पाते हैं, अपने पूरा फ्लैट फीट के साथ में बैठ नहीं पाते हैं, दोनों पैरों को अल्थी पल्थी मार करके ज़मीन पर नहीं बैठ पाते हैं, क्योंकि हमें ज़रूरत नहीं पड़ती। हमारे पास डाइनिंग टेबल है, हमारे पास वेस्टर्न टॉयलेट है, हम खड़े होकर खाना बनाते हैं, हम खड़े होकर बर्तन धोते हैं। तो आज हमारा जो हर काम है वो इसी तरीके से बिगड़ चुका है। और आज हमारे घर में अगर डाइनिंग टेबल ना हो, जो सोसाइटी है या जो लोग हैं हमारे घर आएंगे वो शायद ये सोचेंगे कि बताइए इनके घर में डाइनिंग टेबल नहीं है। पर जिन लोगों के घर में डाइनिंग टेबल नहीं है, जो लोग ज़मीन पर बैठ के खाना खाते हैं, उनके जो पैर हैं, उनके जो घुटने हैं, वो बहुत ही तंदुरुस्त हैं और बहुत लंबा चलेंगे। तो जो मॉडर्न लाइफस्टाइल की हम बात करते हैं, जब हम कहते हैं कि हमारा जो modern lifestyle है वो हमारे बहुत सारे रोगों का, हमारे बहुत सारी बीमारियों का कारण है, तो वो यही modern lifestyle है जिसको हमने अडाप्ट किया वेस्टर्न कल्चर से या विदेशों से, यू एस से, यूरोप से, कि हमें वेस्टर्न टॉयलेट चाहिए घर में। indian toilet में आज लोग बैठ नहीं पाते हैं। Thirty thirty five years of age के जो लोग हैं वो आज अपने घुटने मोड़ करके बैठ नहीं पाते हैं। तो ये एक बीमारी है। तो इस बीमारी को अगर आज आप सुधारना शुरू करते हैं तो हो सकता है कि आने वाले अगले दस बारह सालों में आपके पैर वापस फोल्ड होना शुरू हो जाएं, अच्छे से फ्लेक्सिबिलिटी आ जाए, आपके जो जॉइंट्स हैं, आपके जो घुटने हैं उनमें फ्लेक्सिबिलिटी आ जाए। तो कोशिश करें कि ज़मीन पर बैठ के रखाएँ, और अगर पॉसिबल हो तो जो वेस्टर्न टॉयलेट्स हैं उनको हटवा करके या घर में एक indian toilet ज़रूर बनवाएं। आपके सेहत के लिए, आपके जीवन के लिए बहुत ज़रूरी है। धन्यवाद।